साल 2017 के फायरिंग मामले में आरोपी Churu जेल से प्रोडक्शन वारंट पर गिरफ्तार, सदर थाना पुलिस की कार्यवाही। Churu जिला मुख्यालय के बिसाऊ रोड स्थित विष्णु होटल के पास साल 2017 में युवक पर जान से मारने की नीयत से फायरिंग करने, अपहरण करने और गाड़ी तोड़ने के मामले में फरार चल रहे आरोपी रामलाल उर्फ रामनिवास नाई को सदर थाना पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी को मंगलवार को कोर्ट में पेश किया गया, जहां से उसे न्यायिक अभिरक्षा में जेल भिजवा दिया गया। सदर थाना एएसआई सुरेश कुमार ने बताया कि साल 2017 में फकीरपुरा निवासी कुलदीप बाजिया ने राणासर बीकान निवासी रामलाल उर्फ रामनिवास नाई उर्फ रामा नाई सहित अन्य पर उसको जान से मारने की नीयत से फायरिंग करने, उसकी गाड़ी तोड़ने और अपहरण कर मारपीट का मामला दर्ज करवाया था। आरोपी वारदात के बाद से ही फरार चल रहा था, जिसको Churu जेल से प्रोडक्शन वारंट पर गिरफ्तार किया गया।